राधे राधे दोस्तों कैसे हैं आप सब? दोस्तों आज सीता नवमी हैं. सीता नवमी को जानकी नवमी और सीता जैनती आधी नामों से भी जाना जाता हैं. आज के दिन माता सीता का प्राकर्टे हुआ था. आज के दिन माता सीता की कथा सुनने मातर से ही भागवान सीता राम जी की किरपा से घर में सुक्सम्रती और शांती का बास होता है साथ ही मन चाहा बर्दान भी प्राप्त होता है दोस्तो बैसाक मास के शुकल पक्ष के 9 में दिन याने की नम्मी तिती को सीथा जैन्ती मनाई जाती है इस दिन माता सीथा और भगवान शीराम का पूचन किया जाता है धर्म ग्रंथों के अनुसार इस दिन माता सीथा का प्राकट्टे हुआ था भगवान सीता राम जी का जन्म एक ही नक्षत्र में हुआ था ग्रंथों के अनुसार बैसाक महिने के शुक्लपक्ष की नब्मी को पुष्य नक्षत्र में महाराज जनक को प्रत्वी से संतान प्राक्त हुई थी ग्रंथों में इस दिन का महत बताते हुए कहा कया है कि इस दिन माता सीता और शीराम के पूजन के साथ ही ब्रत रखना चाहें इसी प्रत्वी दान सहित सोले तरहें के महत मों दान का भी फल प्राप्त होता है माना जाता है कि सीता जैनती पर भगवान सीता राम जी का पूचन करने से कथा सुनने मात्र से ही सुहाकन महिलाओं को अखन सौभाके का वर्दान प्राप्त होता है आज की दिन भगवान सीता राम जी का पूचन करने से बैवाहिक जीवन सुख में बनता है और बैवाहिक जीवन में आ रही सभी समस्याएं दूर हो जाते हैं रामायन में माता सीता को जान की कहकर भी संबोधित किया गया है देवी सीता मितला के राजा चनक की पुत्री थी इसलिए उन्हें जान की भी कहा जाता है माता सीता को लक्ष्मी माता का अपतार माना जाता है जिनका विभा अयोध्या के राजा दश्रत के पुत्र और स्वैम भगवान बिश्नों के अपतार भगवान शीराम से हुआ था विभा के उप्रांत माता सीता को भगवान राम के साथ 14 साल का बनवाज छेलना पड़ा था हाला कि माता सीता के जन्म को लेकर कई पौराणी कथाईं प्रश्लित हैं जिसके अनुसार कहा जाता है कि देवी सीता दाजा जनक की गोध ली हूई बेटी थी जब की कहें कहें इस बात का जिक्र भी मिलता है की माता सीता लंकापती रावन की पुत्रे थे आज ही इस वीडियो में हम आपको माता सीता के जन्म से चुड़े ये दोनों ही पौराणे कथाएं सुनाएंगे पहली कथा बालमी की रामायन के अनुसार एक बार मिथला में पड़े भयंकर सूखे से राजा जनक बेहत परिशान हो गए थे तब इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए उन्हें एक रिशी ने यक्य करने और धहती पर हल चलाने का सुझाप दिया रिशी के सुझाप पर राजा जनक ने यक्य करवाया और उसके बाद राजा जनक धहती जोतने लगे जब राजा जनक हल जोत ही रहे थे कि अचानक उन्हें धहती में से सौने की डलिया में मिट्टी में लिप्टी हुई एक सुन्दर कन्या दिखी उन्होंने उस कन्या को उठा कर हाथों में लिया कन्या का इस पर शुहूरती ही उन्हें प्रेम की अनुभूती हुई राजा जनक की कोई संतान नहीं थी इसलिए राजा जनक ने उस कन्या को अपनी पुत्री बनाने का निर्ने लिया और राजा जनक ने उसका न्या का नाम सीता रखा माता सीता के जन्म से जुड़ी एक और कथा प्रशलित है जिसके अनुसार कहा जाता है कि माता सीता लंका पती दावर और मंदोदरी की पुत्री थी इस कथा के अनुसार सीता जी बेदबती नाम के एक इस्त्री का पुना जन्म थे बेदबती फिश्णु जी के परम भक्त थी और उन्हें पती के रूप में पाना चाहती थी इसलिए भगवान फिश्णु को प्रसंद करने के लिए बेदबती ने कठो तपस्या के कहा जाता है कि एक दिन रावण वहां से निकल रहा था जहां बेदबती तपस्या कर रही थे और बेदबती की सुन्दता को देखकर रावण उस पर मोहित हो गया रावण ने बेदबती को अपने साथ चलने के लिए कहा लेकिन बेदबती ने साथ चाने से इंकार कर दिया बेदबती के मना करने पर रावण को क्रोध आ गया और उसने बेदबती के साथ दुर्वेवार करना चाहा दावण के इस पर शकरते ही बेदबती ने खुद को भस्म कर लिया और रावण को शाप दिया कि वह रावण की पुत्री के रूप में जन्म लेगी और उसकी मृत्यू का कारण बनेगी कुछ समय के बाद मंदोदरी ने एक कन्या को जन्म दिया लेकिन बेदबती के शाप जिभैबीत रावण ने जन्म लेती ही उसकन्या को सागर में फैंक दिया जिसके बाद सागर की देवी वरुनी ने उसकन्या को धर्ती की देवी प्रत्वी को सौप दिया और प्रत्वी ने उस कन्या को राजा जनक और माता सुनेना को सौप दिया जिसके बाद राजा जनक ने माता सीता का पालन पोशन किया और उनका विभा भागवान शीराम के साथ संपन्य कराया फिर बनबास के दोरान रावण ने सीता जी का अफरहन किया जिसके कारण भगवान श्री राम ने रावन का बद किया और इस तरह से सीता जी रावन के बद का कारण बने दोस्तों माता सीता के जन्म कथा के अलावा एक लोग कथा बहुत ही प्रश्लित है यह लोग कथा उत्तर प्रदेश, बिहार, हिमाचल प्रदेश और हर्याना आदी कुछ छेत्रों में सीता जैन्ती के अफसर पर पड़ी और सुनाई जाती है अब हम आपको माता सीता और भगवान श्री राम के बही प्रश्लित लोग कथा सुनाएंगे दोस्तों यह कहानी सीता माता कहती थी और भगवान श्री राम इसे सुना करते थे एक दिन श्री राम भगवान को किसी काम के लिए बहाँ जाना पड़ गया तो सीता माता कहने लगें कि भगवान मेरा तो बारे वर्ष का नितने नितनियम है अगर आप बहार जाएंगे तो मैं अपनी कहानी किसे सुनाँगे शीराम ने कहा कि तुम कुई की पाल पर जाकर बैठ जाना और वहाँ जो औरतें पानी भरने आएंगे उन्हें अपनी कहानी सुना देना सीता माता कुई की पाल पर बैठ जाती है एक इस्त्री आई उसने रेशन की जड़ी की सारी पहनी थी और सौने का घड़ा ले रखा था सीता माता उसे देख कहती है कि बहन मेरा बारे वर्ष का नितनेम सुन लो पर वह इस्त्री बोलेगी मैं तुम्हारा नितनेम सुनूंगी तो मुझे घर जाने में देर हो जाएगी और मेरी सास मुझसे लड़ेगी उसने कहानी नहीं सुने और चली गई उसकी रेशम जड़ी की सारी फट गई सौने का घड़ा मिट्टी के घड़े में बदल गया सास ने देखा तो पूछा कि ये किस दोश कोतु अपने सरपली आई है बहु ने कहा कुए पर एक औरत बैठी थी उसने कहानी सुनने के लिए कहा लेकिन मैंने सुनी नहीं जिसका ये फल मिला बहु की बास सुनकर अगले दिन बही साड़े और घड़ा लेकर सास कुए के पाल पर गई सास को बही माता सीता बैठी मिली तो माता सीता ने कहा कि पहन मेरी कहानी सुन लीजी सास बोली की एक बार छोड मैं चार बार कहानी सुन लोगे राम आई लक्षमर आई देश के पुजारी आई निकनेम का नेम लाए आओ राम बैठो राम तपीर सोई जीयो राम माखन मिश्री खाओ राम दूध बताशा पीयो राम सूत की पलका मोठो राम शाल दुशाला पोठो राम शाल दुशाला ओडो राम जब बोलू जब राम ही राम राम सवारे सब के काम खाली घर भंडार भरेंगे सबका बेड़ा पार करेंगे सास बोली की बहन कहानी तो बहुत अच्छी लगी कहानी सुनकर सास घर चली गई और उसकी साड़ी फेसे रेशम जरी की बन गई मिट्टी का घड़ा फेसे सोने के घड़े में बदल गया बहु कहने लगी सासो मा आपने ये सब कैसे किया सास ने कहा कि बहु तो दोश को लगा कर आई थी और मैं दोश को उतार कर आई हूं बहु ने फिर पूछा कि वह कुए वाले इस्तरी कौन है सास बोली कि वे सीता माता थी वे पुराने से नया कर देती है खाली घर में भंडार भर देती है बहल लक्षमी जी का बास घर में कर देती है आदमे की जो भी इक्षा हो उसे पूरा कर देती है बहु बोले कि ऐसी कहानी मुझे भी सुना दो सास बोली कि ठीक है तुम भी सुनो और सास ने कहानी शुरू की राम आए लक्ष्मन आए देश के पुजारी आए नितनेम का नेम लाए आओ राम बैठो राम तपी रसोई जीओ राम माखन मिश्री खाओ राम दूद बताशा पीओ राम सूत के पलका मोठो राम शाल दुशाला पोठो राम शाल दुशाला ओडो राम जब बोलू जब राम ही राम, राम सवारे सब के काम खाली घर भंधार भरेंगे, सब का बेड़ा पार करेंगे शी राम जै राम जै जै राम कहानी सुनकर बहु बोली की कहानी तो बहुत अच्छी है सास ने कहा की ठीक है, इस कहानी को रोज कहा करेंगे अब सास बहुर रोज सवेरे उठती नहाती धोती पूजा करने के बाद नितनेम की सीता जी की कहानी कहती एक दिन उनके यहाँ एक पडोस की ओरत आई और बोली कि बहन जरासी आस देना तो बहन बोली की आस तो अभी हमने जलाई नहीं है पडोसन ने कहा तुम सुभे चार बजे से उठका क्या कर रही हो फिर उन्होंने कहा कि सुभे उठकर हम पूजा करते हैं फिर सीता माता की नितनेम की कहानी पड़ते हैं पडोसन ने उनकी बास सुनकर फिर कहा कि सीता माता की कहानी कहने से तुम्हें क्या मिला बे बोले के इनके कहानी कहने से घर में भंडार भर जाते हैं सारे काम सिद्ध हो जाते हैं मन के इक्षा भी पूरी होती है पडोसन कहती है के बेहन ऐसी कहानी तो मुझे भी सुना तो फिर बेहन बोले के ठीक है तुम भी यह कहानी सुनो उन्होंने सारी कहानी पडोसन से कह सुनाए पडोसन कहानी सुनने के बाद कहने लगी बहन कहानी तो बहुत अच्छी लगी अब बह पडोसन भी नितनेम सीता माता की कहानी कहने लगी कहानी कहने से सीता माता ने पडोसन के भी भंडा भर दिये अब तो पूरे महले में नितनेम की कथा चल पड़े हर किसी की मनुकाहना पूरी होने लगे ही सीता माता जैसे आपने उनके भंडार भरे वैसे ही आप हमारे भी भंडार भरना कहानी सुनने बाले के भी और कहानी कहने बाले के भी प्रेंड प्रेंड और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिस्तेदारों में जादा से जादा शेयर करें जिससे भेवी इसका लाब उठा सकें हमारी और भी वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें टैंक्स फॉर वाचिंग टादे टादे